बढ़िया क्वालिटी का आपका ये पूरा ड्राइंग रूम नजर आएगा पूरी तरीके से आएगा आप देखेंगे कि पूरा ये डेवलप पूरा एरिया है अगर आप 80% लोन कराना चाहते हैं 80 करा लें 90 कराना चाहते हैं तो 90 करा लें नमस्कार दोस्तों मैं रोईद भदवरिया और आज आपके बीच में हम 1100 स्केर फिट का एक जो ये मकान है यो लेके आए है यहाँ इस तरीके के दो मकान बने हुए थे तो वो सेल आउट हो गया है और ये सिंगल आपको यहाँ पे ये मकान मिलेगा ये पूरी कालोनी देखे इसका अगर आपको फ्रंट की बाद 20 इसका फ्रंट मिलेगा 55 जो है 55 उसका गहरान मिलेगा तो 20 भाई पच्पन का ये पूरा जो मकान है ये आपको 1100 स्केर फिट में आपको ये पूरा मिलेगा और अंदर से देखते हैं और देखेंगे कि आप बाहर का गेट है बढ़िया किसी भी तरीके कि आप इसमें बड़ी गाडी जो है वो आराम से इसमें आप पार्क कर सकते हैं आप दिवाले देखेंगे कि बढ़िया क्वालिटी का इसमें सारा आपको paint और जो सारी चीजें हैं वो मिलेंगी quality आप इस घर की देखेंगे कि बहुत अच्छी quality का जो ये पूरा आपको घर है वो पूरा बना हुआ जो है ये पूरा नजर आएगा और carports के area के पास में ही आप देखेंगे वहाँ आपको inverter का space ये पूरा आपको inverter का space जो है वो मिल जाएगा इसके अलावा हम यहाँ पे देखेंगे कि guest के लिए जो washroom है यहाँ आपको guest के लिए पूरा washroom जो Indian style का है ये आपको मिलेगा आप देखेंगे कि ये बढ़िया सा आपको पूरा जो washroom है ये पूरा नजर आएगा बाहर wash basin आपको यहाँ पे लगा हुआ है इसको आप देख सकते हैं ये पूरा covered है लोहे की इसमें आपकी पूरी जो जाली है वो पूरी आपको लगी हुई नजर आएगी आई हम इस घर को अंदर से देखते हैं किस तरीके से ये अंदर से घर बना हुआ है तो आप देखेंगे कि ये ड्राइंग रूम आप देखेंगे बढ़िया quality का आपको ये पूरा ड्राइंग रूम नजर आएगा फॉल सेलिंग का काम इसमें आपको पूरा मिलेगा बढ़िया आपको इस पूरे घर के जो फिनिसिंग है आप देखेंगे बहुत अच्छी quality की आपको पूरी finish जो है नजर आएगी AC के जो इसमें सारे AC के लिए point दे रखा है anchor के इसमें सारे आपको switches मिलेंगे और आप देखेंगे कि बढ़िया quality के सारे ये सारे इसमें आप switches आप देख सकते हैं बाहर की तरफ से विंडो जो है आपकी ये बाहर की तरफ से आपकी विंडो यहां पे खुलती है ताकि बढ़िया सी रोशनी इस ड्राइंग रूम के अंदर आ सके और आप देखेंगे कि पूरी इस पे double विंडो लगी हुई है एक तो glass की विंडो लगी हुई है दूसर बा बावा अंदर हम आके देखते हैं तो जो kitchen है आपको modular जो पूरा kitchen है वो मिलेगा देख सकते हैं आप यहां पे आप modular kitchen सारी विंडो और बढ़िया quality के सारे आपको यहां पे काम जो है पूरा मिलेगा इसके बाद हम यह पूरा hall आप देखिए बड़ा सा यहां पे आपको hall ज अच्छी जो है वो नजर आएगी और 1100 square feet के घर में यह बहुत अच्छा सा आपको पूरा यह घर मिलेगा आपको पहला bedroom नजर आएगा बढ़िया सा इसमें bedroom है जो नजर आएगा घर में अभी light नहीं है तो आपको अंधेरा लग रहा होगा लेकिन यह जो इसका जो हम आप आपको पताएं कि यह जो paint है बहुत अच्छी quality का सारा paint है बढ़िया सी इसमें आपको फर्स मिलेगी सारा जो काम है इस घर में पूरा बहुत अच्छे तरीके से हो रखा है इसके अलावा जिसका जो दूसरा bedroom हम आप देखेंगे तो यह भी आपको bedroom जो है बहुत बढ़ा स खुबसूरत सा बढ़ा सा bedroom जो है वो आपको नजर आएगा बढ़िया quality का इसमें पूरा इस पूरे bedroom में काम हो रखा है चाहे जो इसके अंदर material भी लग रहा है वो बहुत अच्छी quality का सारा आपको material जो है वो आपको लगा हुआ जो है आपको नजर आएगा यहां पी आप देखेंगे OTS का आपको पूरा जो area है खुला खुला area है इसमें अभी उपर से इसमें covered कर रखा है ताकि नीचे पानी वानी ना सके आप इसको हटा भी सकते हैं तो इस घर में जो रोशनी है वो और अच्छी हो जाएगी और बढ़िया रोशनी हो जाएगी तो आप उसको अगर लगा के रखना चाते हैं तो लगा सकते हैं हटाना चाते हैं तो हटा सकते हैं दोनों बेडरूम से आपको सटा हुआ जो काफी बड़ा सा वासरूम है वो आपको नजर आएगा बढ़िया सा इसमें आपको सारा sour है English style की seat है बड़ा सा ये वासरूम है आपको पूरा ये सारा जो है ये नजर आएगा तो दो बेडरूम है एक ड्राइंग रूम है बड़ा सा हॉल है कार पूर्च का एरिया है modular kitchen है तो इस घर में आपको 1100 square pit में जो सारी basic जो सारी चीजे हैं वो आपको यहां पे आपको मिलेंगी अगर हम इस घर के आसपास जो basic amenities की बात करें तो आसपास में आपको 500 मीटर के दाइरे में सारी आपको basic amenities मिल जाएंगी ये जो घर है काकोरी मोड के पास silver city में पढ़ता है तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी जो यहां से काकोरी मोड है मात्र जो आपको 300 मीटर की distance पे पड़ेगा जो बुद्दे सर्च चौरहा है वो यहां से मात्र 1.5 किलोमेटर की distance पे आपको पड़ेगा तो बहुत ही अच्छी location का प्राइम location का ये कह सकते हैं सहर के अंदर का ये पूरा जो है आपको ये पूरा मकान मिलेगा इसके अलावा हम उपर चलके एक बार देखते हैं आप देखेंगे कि stairs जो है इसमें आपक सारी आपको नजर आएंगी steel की बढ़िया सी आपको इसमें grill मिलेगी और देखेंगे कि खुबसूरत तरीके से उपर जो ये पूरा आप देखेंगे covered area आपको जो है पूरा नजर आएगा आसपास के area की बात करें आसपास के location की बात करें तो ये सहर के अंदर की पूरी आपको नजर आएंगे ये सारी आसपास में जो पूरी बसीवसाई कालोनी है वो नजर आएगी सहर के अंदर के ये सारे पूरे आपको घर जो है नजर आएंगे पूरी तरीके से आएंगे आप देखेंगे कि पूरा ये डेवला पूरा area है यहाँ पूरी तरीके से residential घर है नगर निगम में है, लोन की बात करें, तो लोन में भी भी आप यहां पे आप कोई भी दिकत नहीं होगी, अगर आप 80% लोन कराना चाहते हैं, 80 करा लें, 90 कराना चाहते हैं, तो 90 करा लें, पिलर्स पे पूरा बनावा घर है, मजबूत घर है, बेहतरीन कॉलिटी का, आपको यह पूरा सारा जो घर है, आप देखेंगे, 1100 स्केर फिट का, यह को पूरा नजर आएगा, इस तरीके के यहां पे दो घर बनाए गए थे, एक घर सेल आउट हो गया है, यह घर सेल अभी है, अगर लोकेशन की बात करें, तो इस घर की लोकेशन ऐसी प्राइम लोकेशन प पड़ेगा, अगर आपको जो यह पूरा नजर आएगा, यह पूरा आपको मात्र 48 लाख रूट में यह पूरा घर आपको मिलेगा, तो इस लोकेशन के हिसाब से यह घर का जो प्राइस है, वो बहुत ही कम प्राइस है, और एरिया को देखते हुए जिस तरीके से पूरा डेवलप एरिया है, जिस तरीके से पूरी डेवलप कालोनी है, और जिस तरीके से यह पूरा घर ब प्लॉट है उससे जुड़े हुए बहुत सारे जो आपके बीच में वीडियो हैं हम आपके बीच में लाते रहते हैं